हाँ, तो राजस्थान में कृषि यानी कि Agriculture in Rajasthan वैसे तो काफ़ी इंपॉर्टेंट, मतलब काफ़ी बड़ा टॉपिक है और बहुत थोड़ा बहुत इसको मुश्किल भी माना जाता है, लेकिन आपको मैंने इसको काफ़ी इजी प्रोवाइड किया है। तो ध्यान से समझना है कि खूब सारी चीज़ें जो मैंने इजी बना दी है, खूब सारी चीज़ें मैंने छोड़ी है, स्किप की है, सिलेक्टेड चीज़ें हैं, क्योंकि इसमें इस टॉपिक में यही चीज़ इंपॉर्टेंट है कि क्या छोड़ें, ठीक है, क्या छोड़ें वेरी इंपॉर्टेंट है, इसलिए ध्यान से समझना है। और ये वो टॉपिक है जहाँ से ऐसा कोई एग्जाम नहीं जहाँ से यहाँ से क्वेश्चन नहीं आता हो, इसलिए ऐसे क्वेश्चन पर विशेष फोकस रखना है क्योंकि ये क्वेश्चन कोई नहीं करवा रहा है, इसलिए ज़रूर ध्यान देना है। और कोई भी डाउट हो तो तुरंत आपको उसी को मतलब इस इन सबको लिख लिख के याद करना है, ठीक है। फिर लाइव टेस्ट लूँगा ना तो आपके डाउट क्लियर हो जाएंगे, क्योंकि लाइव टेस्ट लेने से पता चलेगा कि आपकी तैयारी कैसी है। Fact ज़्यादा होते हैं, चाहे अपने पशुधन किया, चाहे परिवहन किया, चाहे ये वाला टॉपिक किया, और भी आगे उद्योग वगैरह करेंगे, सब में Fact ज़्यादा है, ठीक है, लेकिन इनको अच्छे से याद करना है, ठीक है ना, क्योंकि Fact वाली चीज़ों को याद करना पड़ता है। थोड़ी बेसिक जानकारी ले लेते हैं कि कृषि प्राथमिक रूप से वर्षा पर डिपेंड है। आप सब जानते हो बारिश, राजस्थान में जो भी कृषि है वो बारिश पर डिपेंड है, और जितनी भी कृषि है उसका 90% तो वर्षा मानसून सत्र में होती है। अब है नहीं अपने 12 महीने के अंदर रोजाना बारिश नहीं होती है, सिर्फ जो मानसून का सत्र होता है ना तभी बारिश होती है। लाइक अभी अभी मानसून के सत्र में बारिश हो रही है, वरना पूरे साल में कहाँ बारिश होती है। तो राजस्थान में जितनी भी बारिश होती है उसका 90% जो बारिश है ना वो पूरी की पूरी मानसून सत्र में होती है। और सीधी सी बात है, इसीलिए हम क्या कहते हैं कि जो हमारी कृषि Agriculture है वो मानसून का जुआ है, हुए तो होए वरना नहीं होए। जुए में यही होती है, तो हार या जीत, वो वाली चीज़ है। राज्य में सामान्य वर्षा हम देखें तो 575 सेंटीमीटर जो है यहाँ पर बारिश का है, ठीक है, सामान्य बारिश है। और राज्य में 302 खंड है, खंड डिवाइड कर, कर लिए तो अपन जोन बनाते हैं, उनमें से लगभग सभी डार्क जोन है। डार्क जोन का मतलब है सिर्फ 38 खंड ही सेफ है, जहां पर यह है कि भाई उनमें सिंचाई के लिए पानी है, बाकी सभी को डार्क जोन घोषित कर दिया। डार्क जोन का मतलब है वहाँ पर पानी की बहुत मुश्किल है, पानी बहुत नीचे चला गया है और वहाँ पर कृषि करना बहुत मुश्किल हो गया है। उनको सर, सरकार को या गवर्नमेंट को ऐसी मुहिम या प्लान, प्लान करना चाहिए कि इन डार्क जोन से उसको बाहर लाया जाए। बाकी 38 तो ठीक है, अभी भी सेफ है, सुरक्षित है, बाकी लगभग 302 में से लगभग सभी के सभी डार्क जोन है ये, ठीक है, जो कि हमारे लिए खतरा है। राजस्थान में भारत के कुल कृषि क्षेत्र का, ये वेरी इंपॉर्टेंट Fact है कि राजस्थान के अंदर जितनी भी खेती होती है ना वो भारत के कुल खेती का 11% है। मतलब अच्छी खासी खेती राजस्थान के अंदर होती है। 28 जिले हैं, सॉरी 28 राज्य हैं, फिर भी राजस्थान अकेला जो 11% पूरे भारत की खेती अकेला करता है। इतने एरिए में कृषि क्षेत्र ही है, लेकिन प्रॉब्लम एक फंस जाती है और वो ये है कि लेकिन यहाँ पर सतही जल का सिर्फ 1.16% है, मतलब जो, जो ज़मीन में जो पानी है सतही जल है, वो सतही जल जो है ग्राउंड वाटर, वो अगर 100% है तो उसका मात्र 1.16% ही राजस्थान के अंदर है। ये बहुत दयनीय स्थिति है, जबकि हम खेती इतने एरिया में करते हैं, 11% में करते हैं, तो ये थोड़ी सी दिक्कत है, ठीक है। नेक्स्ट हम अगर देखें तो राज्य में बंजर व व्यर्थ भूमि सर्वाधिक अगर देखें तो जैसलमेर में, तो आपको पता ही है कि वहाँ पर कोई खेती नहीं होती है, ज़मीन फालतू पड़ी है, बंजर और व्यर्थ भूमि अगर जैसलमेर में है। और बीहड़ भूमि हम देखें तो वो धौलपुर में है, ठीक है। बीहड़ भूमि कहाँ पर है? ये धौलपुर में है। और बंजर और व्यर्थ भूमि है वो सर्वाधिक जैसलमेर में है। दोनों Fact याद हो जाएंगे, वेरी इजी। और राज्य का कुल कृषि क्षेत्रफल, अगर पूरी खेती मतलब हमारी पूरी ज़मीन, राजस्थान की जो पूरी ज़मीन है उसमें कितनी ज़मीन पर खेती होती है, तो वो है दो सौ बहत्तर पॉइंट दो आठ हेक्टेयर, ठीक है। बीघा से थोड़ा ज़्यादा होता है हेक्टेयर, हेक्टेयर में ही नापी जाती है, आपको हेक्टेयर लिखना है, ठीक है। और हेक्टेयर में ही आपके ऑप्शन मिलेंगे, आप चिंता नहीं करें। दो सौ बहत्तर पॉइंट दो आठ हेक्टेयर जो है हमारे कुल कृषि क्षेत्र है, मतलब इतने एरिया में राजस्थान का जो चौंतीस बाई उनतालीस साल की हो गई, चौंतीस बाईस उनतालीस वर्ग किलोमीटर जो हमारा एरिया है उसमें इतनी जगह दो सौ बहत्तर पॉइंट दो आठ हेक्टेयर पर खेती होती है, ये मान लो आप, ठीक है, ओके। राजस्थान में खाद्यान्न का कुल उत्पादन, मतलब जो हम खाते हैं अन्न को, खाद्य, खाद्य अन्न कौन सा, खाद्यान्न, तो जो हम खाते हैं तो खाने योग्य जो अन्न होता है उसका कुल उत्पादन दो सौ इकतीस पॉइंट पाँच दो लाख मैट्रिक टन, इसको एल एम टी बोलते हैं, लाख मैट्रिक टन, ठीक है ना, इतना होता है। लेकिन ये कुछ आंकड़े हैं इक्कीस बाईस के, इक्कीस बाईस के अंदर दो सौ इकतीस पॉइंट पाँच दो लाख मैट्रिक टन जो है हमने खाद्यान्न जो है वो उत-, उत्पादन किया था, प्रोडक्शन किया था। लेकिन दो हज़ार बाईस तेईस का पूर्वानुमान लगाया गया है, हालांकि इसका कोई एग्जैक्ट डेटा निकल के आया नहीं अभी, क्योंकि फसल पहले कटती है, पूरी पूरी निकल के पूरी कंप्लीट होकर बाहर निकलती है। लेकिन फसल की अकॉर्डिंग देख लिया जाता है कि इस बार फसल अच्छी है, बारिश ठीक हुई है, या फिर ऐसा मान लो कि इस बार ज़्यादा जो हमारी वो ठंड में जो बारिश सर्दी के दिनों में होती है उसमें ज़्यादा कहते हैं ना कि दावा पड़ गया, मतलब ज़्यादा ठंड पड़ गई, तो ज़्यादा ठंड में नहीं पड़ी, नॉर्मल मौसम रहा है, तो मतलब फसलें अच्छी है। तो अंदाज़ा लगाया है कि इस बार जो फसल रहेगी दो हज़ार बाईस तेईस में दो सौ तिरपन पॉइंट नौ नौ, मतलब इससे थोड़ी बढ़ोतरी है, तो दो सौ तिरपन पॉइंट नौ नौ लाख मैट्रिक टन होगी। मतलब ये वृद्धि लिखी है मैंने ब्रैकेट में, जो एरो बनाया ना ये, इसका मतलब है वृद्धि। एग्जाम में क्वेश्चन बहुत बार आते हैं वृद्धि से, चाहे राजस्थान पुलिस कांस्टेबल हो, चाहे कोई सा भी एग्जाम हो आपके, या पटवार का हो, चाहे आपके ग्राम सेवक का हो, चाहे राजस्थान एलडीसी का हो, आरएस का एग्जाम हो, सब में क्वेश्चन ये आते हैं वृद्धि कितनी हुई लगभग। तो वृद्धि होती है नौ पॉइंट सात एक परसेंट की वृद्धि पिछले साल के मुकाबले, अगर इतना हो जाता है तो ये अनुमानित है, और अनुमानित ही क्वेश्चन पूछा जाएगा कि पूर्वानुमान कितना लगाया गया, उस हिसाब से कितने परसेंट की वृद्धि होती है, तो वो होती है नौ पॉइंट सात एक परसेंट। ठीक है, अब मैंने एक बॉक्स लिखा है, ये हालांकि बहुत लेवल की बात है, लेकिन यहाँ से क्वेश्चन बहुत आते हैं वीडियो और ग्राम सेवक इन सब एग्जाम में। तो क्वेश्चन ये है, देखो जैसे हमारी जीडीपी होती है भाई, जैसे सरकार को जो इनकम होती है, पैदा होती है, उसे जीएसवीए बोलते हैं, आपको ये समझना है, ठीक है। जीएसवीए उसमें प्रचलित मूल्यों पर, यानी जो अभी पैसा जो चल रहा है हमारे प्रचलित, और एक होता है स्थिर मूल्य जो फिक्स रेट होती है, ठीक है। तो प्रचलित मूल्यों का मतलब हो गया, जैसे कि इसमें भी तो होता है ना, जैसे फिक्स रेट हो गई, इतना प्रचलित मूल्य कि भाई इस रेट से ये खान धान खरीदेंगे या फिर इसका इतना मुनाफा वगैरह, आपको उस पर जाना ही नहीं, कॉमर्स समझ जाओ, चलो उतना मैंने नहीं समझाना।
प्रचलित मूल्यों पर और स्थिर मूल्यों पर, ये दो बातें आती है। लेकिन अब क्यों क्वेश्चन आएगा प्रचलित मूल्य से, क्या कि 2011-12 में सरकार को जीएसवी प्राप्त हुआ था, वो हुआ था अट्ठाईस पॉइंट पाँच छः परसेंट, ठीक है, ये ध्यान रखना। ये 2011-12 मैंने क्यों लिखा कि 2011-12 का हमारे एक आधार वर्ष है, ये बेस ईयर है, ठीक है, इसको आधार मान के अपन आगे बढ़ते हैं। तो अट्ठाईस पॉइंट पाँच छः परसेंट, बाकी इस पर कोई नहीं जाना, ये तो आधार वर्ष था, बेस ईयर था, इसलिए याद करना। बाकी 2021-22 के और 22-23 के आंकड़े मोस्ट होते हैं और मेन करने अपन को 22-23 के। 21-22 में हमारे रहा था तीस पॉइंट दो तीन परसेंट, जो कि अगर पैसों में देखें तो तीन पॉइंट तीन तीन लाख करोड़ जो है जीएसवी प्राप्त हुआ था, ठीक है। लेकिन 22-23 में अट्ठाईस पॉइंट नौ पाँच परसेंट, लेकिन पैसों में देखें तो पैसों में तीन पॉइंट सात नौ लाख करोड़, यानी कि पैसों के हिसाब से अगर यहाँ पर देखेंगे तो यहाँ पर वृद्धि हुई है तेरह पॉइंट आठ चार परसेंट की। ये वेरी इंपॉर्टेंट Fact है, ठीक है, पिछले साल से। तो कुल मिला के पैसों के हिसाब से देखें अगर अपन तो 2022-23 के अंदर जो है तेरह पॉइंट आठ चार परसेंट की जीएसवी के अंदर प्रचलित मूल्यों पर जो है वृद्धि हुई है, ठीक है। परसेंटेज मत जाना, परसेंटेज का एक दायरा होता है, फसलें अगर ज़्यादा वैरायटी में कर लोगे तो परसेंटेज कम हो जाता है, लेकिन पैसा ज़्यादा बढ़ जाता है, क्योंकि ये प्रचलित मूल्य है। और दूसरी बात ये भी वो जरूरी नहीं है, पैसों की बात है कि फसलें कभी तो महंगी बिकती है, कभी सस्ती बिकती है। इस जैसे जैसे साल बढ़ते चले जाएंगे फसलें महंगी होती चली जाएगी, ठीक है, उस पर नहीं जाना, अपन को वृद्धि पे जाना है। वृद्धि क्योंकि वृद्धि होती है पैसों से, ठीक है, पैसे इतने लाख करोड़ थे, अब इतने हो गए, इसका मतलब वृद्धि तेरह पॉइंट आठ चार परसेंट की वृद्धि होगी। बस इतना Fact याद रखना। स्थिर मूल्यों का एक साइड में लिख लेना, दो हज़ार बाईस तेईस के अंदर दो पॉइंट जीरो नौ लाख करोड़ हुआ था, जिसके अंदर भी पाँच पॉइंट दो दो करोड़ की वृद्धि हुई है। ये थोड़ा हाई लेवल का हो गया, इसको भी BSTC के हिसाब से आ भी सकता है और लेवल थोड़ा ज़्यादा तो ना भी, लेकिन ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है। बाकी अपन आगे देखते हैं, ये तो काफ़ी ईजी है, थोड़ी सी चर्चा करेंगे अपन दो हज़ार बाईस तेईस के बजट में। बहुत बड़ा क्वेश्चन है, कांग्रेस की सरकार है, अभी अभी गहलोत ने बजट जारी किया था जो कि सेकंड कृषि बजट था और इंपॉर्टेंट भी है। फरवरी के अंदर किया, दस, दस फरवरी के अंदर किया था सेकंड कृषि बजट, और यहाँ से क्वेश्चन आ सकता है, हंड्रेड परसेंट आ सकता है, क्योंकि बहुत तगड़ी तगड़ी योजनाएं हमारे चीफ मिनिस्टर अशोक गहलोत लेके आए हैं। वो क्या है कि पहली बात तो दस फरवरी दो हज़ार तेईस को ये बजट पास किया गया, ये भी आ सकता है कि कृषि बजट कब पारित किया गया, तो दस, ये कृषि बजट है, ठीक है, ये कृषि बजट पास किया था भाई दो हज़ार बाईस तेईस को, कृषि बजट, ठीक है, Agriculture बिल, तो कृषि बजट, तो ध्यान रखें ये सेकंड कृषि बिल था इनका, इनके कार्यकाल का, ठीक है। तो सेकंड कृषि बजट था, इसमें क्या क्या मेन घोषणाएं करी गई है। एक तो ये घोषणा करी गई दस कृषि महाविद्यालय खोले जाएंगे, जो अपने सबके लिए बेनिफिट है कि जो ट्वेल्थ पास है उसके बाद जो Agriculture साइंस से पढ़ना चाहता है तो कृषि महाविद्यालय खोले जाएंगे दस। मुख्यमंत्री किसान मित्र योजना आपको पता ही होगी, अशोक गहलोत लेके आए हैं, और दो हज़ार यूनिट तक बिजली फ्री करी है किसानों की, उसे बोला जाता है मुख्यमंत्री किसान मित्र ऊर्जा योजना, ठीक है। ऊर्जा का मतलब बिजली होती है। देश का पहला बाजरा उत्पादन संस्थान खोला जाएगा बाड़मेर के अंदर, वेरी इंपॉर्टेंट है।
और दादिया गांव है जयपुर में, एक जगह पड़ती है दादिया, दादिया गांव बनेगा पहला जैविक, जैविक आपको पता है अभी जैविक खेती पे बहुत जोर दिया जा रहा है, मतलब कि एक खुद घर में ही कंपोस्ट खाद से, मतलब सड़े गड़े चीज़ों को बना के खाद बना के उसे जैविक खेती की जाए, ठीक है, ये उर्वरक वगैरह डीएपी यूरिया ना डाला जाए, ठीक है। तो जैविक खेती पे तो दादिया गांव जयपुर में अच्छी खेती हो रही है, इसलिए वो दादिया गांव जयपुर पहला बनेगा, पहला गांव बनेगा जैविक खेती में। और राज्य की पहली ऑर्गेनिक मंडी बनने वाली है भाई डूंगरपुर, है ना, ये खोली जाएगी वहाँ पर। और राज्य की पहली पुष्प मंडी मोहाना मंडी, हालांकि ये तो खुल गई है 2018 में, इसका लोकार्पण भी हो गया, लेकिन ये भी याद रखना मैंने इसके साथ में कनेक्ट करवा दी है। ये कोई इस इस बजट की घोषणा नहीं है, लेकिन वो मंडी वाली बात आ गई थी साथ में लिख दी, बाकी ये क्वेश्चन अलग से याद करना है आपको, ठीक है। राज्य की पहली पुष्प मंडी मोहाना मंडी जयपुर, लोकार्पण भी हो चुका है 25 सितंबर 2018 को, ठीक है। अब ये वापस बजट की बातें हैं। कपास मंडी खोली जाएगी खाजूवाला बीकानेर में, फल फल सब्जी मंडी खोली जाएगी खेमों की डाणी झुंझुनू में, और सब्जी फूल मंडी खोली जाएगी बेंगू चित्तौड़गढ़ में। ये इंपॉर्टेंट है, ये भी आपको याद रखना है, ठीक है ना। ठीक, ये कुछ 2022-23 वाला जो बजट था अपना, उसके बारे में 23 वाला जो बजट है उसका कुछ हमें ध्यान रखना था। और वैसे तो बजट बहुत बड़ा है, लेकिन नहीं, हमारे लेवल की चीज़ें जो सिलेक्टेड है, बस क्वेश्चन वहीं से आएगा, उसको देखना है, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, अब अपन बात करते हैं Agriculture के टाइप्स, टाइप्स ऑफ Agriculture, कृषि के प्रकार। अब सीधी सी बात है, कृषि के आठ दस प्रकार मैं पढ़ाऊंगा आपको। एक तो मिश्रित कृषि होती है, जिसमें कृषि भी की जाती है प्लस पशुपालन भी किया जाता है, है ना। जैसे कि किसान लोग क्या करते हैं, अपनी गाय भैंस जो भी रखते हैं उनके लिए चारे वाली फसल को ज़्यादा विशेष ध्यान रखते हैं, ठीक है, कि भाई हमारे खाने के लिए अनाज भी आ जाए और चारा भी आ जाए, वो मिश्रित कृषि होती है। एक होती है शुष्क या बारानी कृषि। इसमें क्या होता है कि वर्षा जल एकत्र करके कम पानी में कम समय वाली फसलों की कृषि की जाती है, और इसके लिए सरकार ने मुहिम भी बना रखी है। बहुत बड़े बड़े आपने टैंक देखे होंगे खेतों के अंदर, गवर्नमेंट उसमें आधी सब्सिडी देती है, आधे किसानों के पैसे लगते हैं। और वाणिज्यिक कृषि होती है, ये कॉमर्शियल Agriculture, ये कंप्लीटली वो कृषि है जिसके अंदर पैसा कमाना है लोगों को, यानी कि खाने के योग्य कुछ भी कृषि नहीं करते हैं, है ना। सारी की सारी, जैसे कि इसबगोल हो गई, और भी खूब सारी फसलें, रायडा हो गया, खूब सारी फसलें हैं जिनको डायरेक्ट बाजार में बेच, पूर्णतः पूर्णतः बाजार में बेचने तो उसको इस कृषि किया जाता है कि बस इनकम आनी चाहिए। चौथा रोपण कृषि, रोपण से यानी पौधे रोप के, तो पौधे तैयार करते हैं पहले छोटे छोटे गमलों में, छोटे छोटे थैलियों में, देखा होगा आपने। और बेसिकली ये जो होती है चाय, कॉफ़ी, कोको, रबर और नारियल की खेती जो होती है वो रोपण कृषि के एग्जाम्पल है। बाकी निर्वाह है, जीवन यापन या जीविकोपार्जन होता है ना, वो होता है परिवार द्वारा, ओनली फैमिली। ये गरीब किसान, छोटे किसान होते हैं जिसके अंदर ओनली परिवार के लोग ही काम कर लेते हैं, वही कटाई करते हैं, वही जैसे वो कोई मशीन का यूज़ नहीं करते, वही जो पुरानी परंपरा है वो लकड़ी का हल से खेती करते हैं, सारे परिवार के सारे परिवार के लोग इसमें लगे रहते हैं। निर्वाह कृषि बोलते हैं इसको, जीवन यापन कृषि बोलते हैं या जीविकोपार्जन कृषि बोलते हैं। ऑप्शन आराम से टिक कर लोगे कि ओनली परिवार के द्वारा खेती की जाती है। हालांकि इसके भी दो प्रकार है, गहन कृषि और स्थानांतरित कृषि, जिसको अपन आदिम कृषि बोलते हैं, वालर जो होती है जो जाती वो जो करते हैं।
आदिवासी लोग। वालरा, झूमिंग, कर्तन, आदिम निर्वाह, स्थानांतरित, इसके दो प्रकार है, इसके नाम अलग अलग हैं, दोनों देखने। गहन कृषि में एक्चुअली क्या है कि छोटे तो आकार के खेत होते हैं और श्रम बहुत ज़्यादा है, लोग खुद ही मेहनत करते हैं, मशीनरी यूज़ तो वैसे नहीं होती, वो तो इसका प्रकार है, आपको पहले ही पता चल गया, मशीनरी नहीं होती। स्थानांतरित में भी मशीनरी नहीं होती। स्थानांतरित दो चार नाम है, आदिम निर्वाह, कर, कर्तिन, जूमिंग और वालरा। एक्चुअली ये आदिवासी लोग या पहाड़ी क्षेत्र में पर जंगल जंगल जला करके ये खेती की जाती है। सिंपल है, ये भी आपने थोड़ा सा देख लेना है, ठीक है। मतलब इसको अगर एक बार मेरे साथ पढ़ोगे ना तो भी याद हो जाएगा। जल कृषि, जल कृषि बिना मिट्टी जल में पोषक तत्वों से पौधा, बिना मिट्टी के सीधा जल में पोषक तत्व डाल के पौधा तैयार करते हैं, वो जल कृषि होती है। जैसे ये बेल वगैरह जो होती है ना, वो पट्टीदार कृषि जाने होंगे, ऐसे पट्टियाँ बना के, पट्टियाँ बना के कृषि की जाती है। हालांकि मैं इसकी पिक भी लगा सकता था, लेकिन क्या मतलब है, अब इस सीधे पढ़ाई करो, ठीक है। बाकी जो ऐसे पट्टियाँ बना के खेती की जाती है, पट्टीदार कृषि, ये मृदा क्षरण न्यूनतम होता है इसमें भाई, क्योंकि वरना अगर वो पट्टीदार पर कृषि कर लेंगे तो मिट्टी बहेगी नहीं, जब पानी आएगा ऊपर से तो मिट्टी का कटाव नहीं होगा, क्योंकि वो पेड़ पौधे हैं ना, वो रोक लेंगे उस पानी को। तो उससे पहली बात है कि मृदा क्षरण मतलब मिट्टी कटेगी नहीं, क्षरण का मतलब कटना, तो मृदा क्षरण न्यूनतम हो, इसलिए ये ढाल वाली भूमि पर जहाँ पर ढाल होता है सीधा, वरना अगर आप पट्टियाँ नहीं बनाओगे तो डायरेक्ट पानी फ्लो में चला जाएगा और मिट्टी का कटाव होगा, और मिट्टी कटाव से वहाँ पर उर्वरकता या फर्टिलिटी खत्म हो जाएगी, वो बहा के ले जाएगी साथ में। लेकिन पट्टियाँ बना देंगे तो पानी इस पट्टी में ठहरेगा, फिर यूँ जाएगा, तो मतलब रिसाव, मतलब आराम से रुक रुक के जाएगा, तो उससे क्या होगा कि मिट्टी का क्षरण कम होगा। इसलिए ढाल वाली भूमि पर ये पट्टियाँ या फिर ढाल के विपरीत, जैसे अगर इधर ढाल है, अगर ऐसे ढाल है ना, तो उसके विपरीत विपरीत साइड में पट्टियाँ वो बना देंगे ऐसे, लाइक सीढ़ियाँ नहीं होती क्या, सीढ़ियों की तरह, ठीक है। ढाल के विपरीत बनाकर मूंग, उड़द, घास आदि फसलें तैयार करते हैं, मूंग, उड़द और घास बेसिकली, ठीक है। एक रिले क्रॉपिंग होती है, एक खेत एक वर्ष उसमें चार फसलें, उसे बोलते हैं रिले क्रॉपिंग, ठीक है, क्रॉपिंग। और अगला है कृषि वानिकी, इसमें ये तो गवर्नमेंट मुहिम चला रखी है, आपने देखा होगा कि खेती भी कर सकते हैं, लेकिन पेड़ पौधे, बागवानी और झाड़ियाँ वगैरह लगा के ताकि मिट्टी का कटाव कम हो और थोड़ी हरियाली बढ़े, ये वो सब पौधे बांटती भी है सरकार, वो सिस्टम है। समोच्च कृषि, समोच्च कृषि में पहाड़ी क्षेत्रों में ढाल के विपरीत सेम टू सेम इन दोनों में, पट्टीदार में और इनमें थोड़ी थोड़ी सिमिलरिटी आपको नजर आएगी, लेकिन ताकि मृदा का क्षरण कम हो, बात वही है। और जैविक तो जानते ही, बहुत फेमस है आजकल। रासायनिक उर्वरकों के स्थान पर जैव उर्वर व जीव कीटनाशक का उपयोग करना है, ठीक है। रासायनिक जो केमिकल फर्टिलिटी फर्टाइल डालते हैं वो सब खत्म करो और खुद से बना के कंपोस्ट खाद बना के इसके अंदर डालो, ये जैविक कृषि। छोटी मोटी डेफिनेशन देख लेना, यहाँ से एग्जाम में क्वेश्चन आ सकता है कि निम्न में से कौन सा कृषि का प्रकार है, कौन सा नहीं है, ऐसा ऊटपटांग नाम लेंगे जो हमारे है नहीं, वो आपको पहचानना है। दस ग्यारह का नाम याद कर लेना।
फिर है मौसम आधारित फसलें, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और बहुत बचपन से अपन पढ़ते आ रहे हैं, खरीफ रबी ये सब है ना, तो वेरी इंपॉर्टेंट पहले है खरीफ। अब खरीफ की फसल के कुछ नाम भी है, शालू, सियालू, चौमासा, सावणु, ये सब खरीफ की फसल के नाम है, ठीक है। और इनका टाइम अगर अपन देखें तो वह जून जुलाई से लेकर सितंबर अक्टूबर तक का खरीफ की फसल का टाइम है, वेरी इंपॉर्टेंट है। और फसलें कौन कौन सी होती है खरीफ की फसल में, तो वो होती है चावल, कपास, ज्वार, अजवाइन, सोयाबीन, ग्वार, अरंडी, तिल, बाजरा, मूंग, मोठ, अरहर, उड़द, चावल और गन्ना। ये सारी की सारी फसलें खरीफ की फसलें हैं, ठीक है। मतलब जिसमें बेसिकली अपन के देख सकते हैं कि मोटे अनाज होता है वो इसके अंदर आता है, ये होगी फसलें। और दूसरी मैं अगर बात करूं कुल कृषि क्षेत्र का, भाई जितनी भी अपन राजस्थान में कृषि होती है उसका 60 से 65% जो कृषि क्षेत्र है ना वो खरीफ का है। समझ पा रहे हो ना भाई, राजस्थान में 100% अगर खेती होती है तो 60 से 65% खरीफ की जो कृषि है वो होती है, खरीफ फसल होती है, ये ध्यान रखना, ठीक है। और खरीफ में मैंने दो बातें लिखी है, एक तो गोल बॉक्स बनाया है, एक रेक्टेंगल मतलब आयताकार बॉक्स बनाया है। इनमें भी कुछ Fact है। कुल कृषि उत्पादन में खरीफ है बासठ परसेंट, कुल कृषि उत्पादन में देखो ध्यान रखना, यहाँ पर तो क्या है एरिया, भाई कुल टोटल जमीन का 60 से पैंसठ परसेंट जमीन पर यह वाली खेती करी जाती है। लेकिन अगर मैं बात करूं उत्पादन प्रोडक्शन में कि भाई हम जितनी अनाज या खाद्यान्न पैदा करते हैं ना उसका बासठ परसेंट खरीफ की फसल ही होती है, क्योंकि बेसिकली इसमें खाने वाली चीज़ें ज़्यादा है भाई, चावल हो गया, कपा, ये सारी, जैसे अजवाइन भी खूब यूज हो रही है, सोया, उड़द, उड़द, चावल, गन्ना, ग्वार, सभी मूंग, मोठ, दालें, अरहर दालें सब इससे ज़्यादा यूज होती है। इसलिए 62% इस फसल की जो है उत्पादन है, और वैसे एरिया भी 60 से पैंसठ है। और एक Fact और है, खाद्यान्न में मतलब खाने वाली चीज़ों में अगर अपन देखें, खाने वाले अन्न में जो भी हम खाद्यान्न पैदा करते हैं उन खाने वाली अन्न में अगर देखें तो इकहत्तर परसेंट है। जैसे कि जो अपन सपोज अपन कुछ भी चीज़ खाते हैं, गेहूं, जौ, चावल, जो कुछ भी खाते हैं, अब जैसे गेहूं जो है वो अपन पढ़ेंगे इस रबी में, ठीक है, तो वो यहाँ पर अगर हमने पढ़ा गेहूं और यहाँ अपन ये जितनी फसलें पढ़ी, क्योंकि इसमें दालें ज़्यादा है, दालें भी हैं इसमें आपके अजवाइन जैसे ये टॉपिक ये भी हैं, चावल, कपास, उड़द सब है, तो ये ज़्यादा खाई जाती है। इसलिए खाद्यान्न में जो खरीफ है वो इकहत्तर परसेंट वेटेज रखती है। जो भी खाद्यान्न पैदा करते हैं ना अपन, उसका इकहत्तर परसेंट तो है खरीफ, और जो कुल कृषि उत्पादन करते हैं उसका बासठ परसेंट भी खरीफ। लेकिन जितनी क्षेत्र पर ज़मीन पर खेती करते हैं उस क्षेत्र में जो है ये वो साठ से पैंसठ, तीनों बातों में तीन फर्क है, ध्यान रख लेना, कंफ्यूज मत हो जाना, अलग अलग लिख लेना।
रबी फसल को उनाड़ू भी बोलते हैं, उनाड़ू, ठीक है, कि उनाड़ू आगे सुना भी होगा, थोड़ा थोड़ा राजस्थानी वर्ड है। टाइम अक्टूबर नवंबर से लेकर मार्च अप्रैल तक का जो टाइम है वो रबी या उनाड़ू फसल का होता है। और फसलें बेसिकली इसके अंदर गेहूं, जौ, चना, मसूर, मटर, सरसों, अलसी, तारामीरा, इसबगोल। इसबगोल के बारे में विस्तृत चर्चा करेंगे अपन आगे। धनिया, जीरा, मेथी, सूरजमुखी, ये सब जो है वो रबी या उनाड़ू में आ जाते हैं, ठीक है। और इसके बारे में थोड़ी सी बातें और लिखेंगे। वही कुल कृषि क्षेत्र जैसे कि इसका था कितना, साठ से पैंसठ, और ये हो जाएगी तीस से पैंतीस, तो तीस से पैंतीस परसेंट पर ये रबी की फसल की जाती है। वापस वही दो बॉक्स, इसमें कुल कृषि उत्पादन में ये चौबीस परसेंट है, जबकि वो जो थी वो आपके थी बासठ परसेंट। फिर आयताकार बॉक्स, खाद्यान्न में रबी उनतीस परसेंट है, जबकि ये खाद्यान्न के अंदर आपके इकहत्तर परसेंट थी, ठीक है ना। तो इसका मतलब यही है बेसिकली ज़्यादा उनतीस परसेंट क्यों है, क्योंकि बेसिकली गेहूं ही खाया जाता है ज़्यादातर, तो इसलिए मात्र ट्वेंटी नाइन परसेंट ही है। और इसी कृषि के दौरान आपको पता है एक बारिश होती है, वर्षा होती है थोड़ी बहुत, उसे बोलते हैं मावठ। और उस मावठ का मैक्सिमम फायदा अगर किसी को होता है वो होता है गेहूं को, ठीक। गेहूं को सबसे ज़्यादा फायदा होता है उस टाइम, अगर बारिश बारिश हो जाए ना उन दिनों में, क्योंकि वैसे तो अपन खेती सिंचाई करते हैं उसमें, इस टाइम पर बारिश नहीं होती है, लेकिन कभी कभार हो जाती है, अगर होती है तो माउट, उसे माउट बोलते हैं, और बहुत ही फायदा होता है गेहूं की फसल को। नंबर तीन आती है जायद, जहां पानी की उपलब्धता हो वहां पर तीसरी फसल। देखो ये अपन ने दो दो फसलें कर ली साल में, लेकिन कहीं कहीं पर आपने देखा होगा कि वहां पर तीसरी फसल भी की जाती है बारह महीने में। कुल मिला के बारह महीने में वैसे तो रबी और खरीफ होता है, सॉरी खरीफ और रबी होता है, उसके बाद में अगर जायद फसल कहीं कहीं पर होती है जहाँ पर पानी अच्छा हो, तो जहाँ पर पानी उपलब्धता अच्छी हो वहाँ पर तीसरी फसल भी की जाती है, और लोग ककड़ी है, खीरा है, तरबूज है, सब्जियाँ, ये सब कर लेते हैं। टाइम होता है मार्च से लेकर मिड जून तक। बाकी मार्च से मिड जून तक लगभग राजस्थान के बाकी क्षेत्रों के अंदर कोई खेती नहीं होती है, लेकिन कहीं कहीं पर होती है, उसे बोलते हैं जायद की फसल, अगर वहाँ पर पानी हो तो। एक होती है क्रैप क्रॉप, ठीक है। और क्रेप क्रॉप का जो टाइम है एक्चुअली वो है अगस्त सितंबर से लेके दिसंबर जनवरी तक का इसका टाइम माना गया है, ठीक है। इसमें जो तोरई नहीं होती क्या, तोरई है, मौसमी फल हो गया, मौसमी फल अलग अलग सीजन में अलग अलग फल होते हैं, फ्रूट्स होते हैं वो, और सब्जियां तो कह रही है क्योंकि ये भी मौसमी होती है, डिफरेंट डिफरेंट सब्जियां आती है, ये सब इस फसल के अंदर की जाती है, ठीक है। और बाकी एक होती है बारहमासी, जो पूरे बारह महीने की जाती है। चाय, कॉफ़ी, गन्ना, नारियल, ये तो पूरे बारह महीने पैदा की जाते हैं, इसे बारहमासी बोलते हैं। और कुल कृषि उत्पादन का बारहमासी में भी वेटेज ऐसी बात नहीं, क्योंकि चौदह परसेंट आपको पता है लोग चाय कितनी यूज़ करते हैं, कॉफ़ी, गन्ना, नारियल सब यूज़ करते हैं, तो बारहमासी फसल का भी फोर्टीन परसेंट उत्पादन में ध्यान रखना वेटेज है, योगदान है, चौदह परसेंट इसका योगदान है, चौबीस परसेंट आपके इसका रबी का योगदान है, और इसका बासठ परसेंट जो है वो खरीफ का योगदान है। ये इंपॉर्टेंट फैक्ट है, बड़े शानदार तरीके से, थोड़ा टॉपिक बड़ा है, ध्यान से समझना है। बाकी कुछ फैक्ट और है, सर्वाधिक क्षेत्रफल खाद्यान्न अगर माने अपन, खाद्यान्न फसलों में अगर सबसे ज़्यादा खेती एरिया वाइज तो वो है बाजरा। बाजरा क्यों किया जाता है? आप सोच रहे होंगे बाजरा अपन ज़्यादा खाते नहीं, खाने में तो हो सकता है गेहूँ ज़्यादा खाएं, लेकिन रीज़न है इसके पीछे। इसके पीछे है कि बाजरे के अंदर क्या होता है, किसानों को एक्चुअली इसकी जो फसल होती है ना उसे चारा भी मिलता है, और चारा काफ़ी होता है क्योंकि जो बाजरा है इसकी हाइट काफ़ी अच्छी जाती है, और चारा भी कहते हैं कि पशुओं के लिए बहुत फायदेमंद रहता है। ऐसे जो दुधारू पशु है वो दूध भी अच्छा खासा देते हैं, ठीक है। तो बिल्कुल सही है, बाजरे से दोनों फायदे हैं। दूसरी बात, सर्वाधिक क्षेत्रफल ये तो था खाद्यान्न में, तो खाद्यान्न में तो बाजरा, एरिया वाइज बात कर रहा हूँ मैं अभी, किसकी बात कर रहा हूँ, एरिया वाइज। और इसी तरह सर्वाधिक क्षेत्र में अगर रबी की फसलों में बात करूँ तो रबी में गेहूँ आ जाता है, ठीक है। रबी की देखो सबसे पहले खाद्यान्न, मोटा मोटी अगर खाद्यान्न कोई अन्न पैदा किया जाता है एरिया में तो वो तो बाजरा, लेकिन रबी की सीजन में अगर कोई किया जाता है, क्योंकि रबी की सीजन के अंदर आपको पता है बहुत सारी फसलें हैं, लेकिन उसमें सबसे ज़्यादा अगर बोई जाता है तो गेहूँ। मैं आपको बता देना चाहता हूँ, हमने यहाँ पर रबी की फसल पड़ी थी, ये रबी की, इसमें गेहूँ भी है, जौ, चना, मसूर, मटर, सरसों, अलसी सब है, सब गोल वगैरह, लेकिन सबसे ज़्यादा उनमें से पैदा किया जाता है तो वह गेहूँ, समझ गए। फिर बात आती है दालें, दलहन फसल, दाल दालों में क्या होता है, सबसे ज़्यादा किया जाता है मूंग, ठीक है। मूंग ज़्यादा पैदा करते हैं क्योंकि मूंग जो है वो दालों के अंदर जब सब ज़्यादा पड़ता है, ठीक है। चने थोड़े से मिक्स होते हैं लेकिन मूंग सबसे ज़्यादा जो है प्रोटीन का भंडार है, तो दालों में अपन मूंग ज़्यादा बोते हैं। खरीफ की फसल की अपन अगर बात करें, जैसे ये रबी की थी, खरीफ की, खरीफ की मैं अगर बात करूं तो खरीफ में सबसे ज़्यादा बोया जाता है बाजरा। वैसे तो आपको देख लिया आपने कि जो खरीफ की फसल में चावल, कपास, ज्वार, अजवाइन, सोयाबीन, ग्वार, अरंडी, तिल, बाजरा, मूंग, मोठ सब करे जाते हैं, लेकिन उनमें सबसे ज़्यादा जो करे जाते हैं वो करा जाता है बाजरा, और रबी में सबसे ज़्यादा गेहूँ। ये बहुत मोस्ट क्वेश्चन है। और दालों में मूंग और तिलहन फसल की बात करें तो वहाँ पर राई बोल दो चाहे सरसों बोल दो, राई थोड़े से छोटे दाने होते हैं, सरसों जैसे ही होते हैं, की बात है, तो राई या सरसों जो है वो तिलहन के अंदर। तो ये इंपॉर्टेंट Fact था। नंबर छः, ये तो हो गया एरिया वाइज, एरिया वाइज क्षेत्रफल है ये एरिया वाइज। अब मैं बात करूँ उत्पादन वाइज, प्रोडक्शन में, तो सर्वाधिक उत्पादन अनाज अगर देखें तो गेहूँ, यहाँ पर गेहूँ बाजी मार जाता है क्योंकि लोग ज़्यादा खाते हैं गेहूँ, गेहूँ ज़्यादा खाते हैं, तो उत्पादन ज़्यादा गेहूं का होता है। गेहूं पर बीघा गेहूं होता भी ज़्यादा है, एक बीघे में गेहूं कहते हैं कि पाँच पाँच क्विंटल, चार चार क्विंटल हो जाता है, तो उत्पादन गेहूं का ज़्यादा होता है, ठीक है, लेकिन एरिया में ज़्यादा बाजरा बोया जाता है। ओके, फिर सर्वाधिक उत्पादन दाल में तो चना। वैसे तो देखो अगर क्षेत्र में ज़्यादा खेती की जाती है मूंग की, क्योंकि मूंग से चारा भी होता है जो पशुओं के लिए फायदेमंद रहता है, लेकिन प्रोडक्शन में देखें, उत्पादन में देखें तो चना ज़्यादा पैदा करते हैं लोग, चने को खूब खाते हैं लोग, ठीक है। दूसरा उत्पादन में तिल में राई और सरसों, ये कॉमन हो गया, ये एरिया वाइज भी सबसे ज़्यादा है और ये आपके उत्पादन प्रोडक्शन में भी सबसे ज़्यादा है। ये कुछ इंपॉर्टेंट Fact है, ध्यान से समझते हुए लिख लेना, साथ के साथ याद कर लेना। अब कुछ जिलों की पहचान है, कुछ जिले अपने एक विशिष्ट पहचान रखते हैं, कुछ डिफरेंट डिफरेंट फ्रूट्स की वजह से और डिफरेंट कोई अन्य चीज़ की वजह से। जैसे कि अगर बात करें संतरा की, तो संतरा राजस्थान में सबसे ज़्यादा होता है झालावाड़ में, और वैसे देश में नागपुर में होता है, लेकिन नागपुर से अपन को कंपेरिजन किया जाता है, इसलिए झालावाड़ को कहा जाता है राजस्थान का नागपुर। राजस्थान का नागपुर किसे कहते हैं? तो वो कहते हैं झालावाड़ को, ठीक है। दूसरी बात है मौसमी, मौसमी किन्नूर माल्टा, मौसमी होता है ना ऑरेंज संतरा जो होता है वो मौसमी, किन्नूर माल्टा, ये श्री गंगानगर में होते हैं, ठीक है। बेसिकली ये तीन जो है वो ज़्यादा श्री गंगानगर में होते हैं, अपनी पहचान रखते हैं लोग। और फिर अनार जो है, अनार की पहचान रखते हैं बाड़मेर, जालोर, भीलवाड़ा, जोधपुर, इन जिलों में अनार ज़्यादा होता है। और लाल मिर्च की मैं अगर बात करूँ तो जोधपुर में एक जगह पड़ती है मथानिया, तो मथानिया जोधपुर की लाल मिर्च फेमस है। और मेहंदी सोजत पाली की मेहंदी बहुत ज़्यादा फेमस है। ये तो लड़कियों की विशेष ध्यान रखने वाली चीज़ है कि सोजत पाली की मेहंदी बहुत फेमस है। कहते हैं कि वो एकदम मतलब ज़्यादा राचती है, ज़्यादा लगाते हैं तो उसका गहरा कलर आता है। गिलुंड राजसमंद है, वहाँ की मेहंदी भी लेकिन सुर्ख लाल है, वो सुर्ख लाल है, लाल सुर्ख बोलते सुर्ख लाल, वो गिलुंड राजसमंद की मेहंदी है, ठीक है। तो मेहंदी दो जगह की, वैसे अगर ओनली फॉर मेहंदी आता है तो सोजत पाली की, और लाल सुर्ख या सुर्ख लाल आता है मेहंदी आता है तो गिलुंड राजसमंद आ जाएगा, ये भी आपको ध्यान रखना है। दूसरी बात हरी मेथी या पान मेथी सुना होगा, नागौरी मेथी भी आता है, तो वो नागौर पूरे विश्व में फेमस है, पूरे वर्ल्ड के अंदर नागौर की जो मेथी है हरी मेथी या पान मेथी बहुत ही खुशबूदार होती है। अगर घर में आप कड्डी वगैरह में डालते हैं, हमने देखा होगा, तो पूरे घर में उसकी खुशबू बहुत ज़्यादा होती है। धनिया हाड़ौती का फेमस है और जीरा पूरे वेस्टर्न राजस्थान के अंदर फेमस है। अफीम चित्तौड़गढ़, कोटा और झालावाड़ के अंदर होता है। ये कुछ 10 वेरी इंपॉर्टेंट Fact थे जो आपको याद रखने हैं। अभी मैंने थोड़ी देर पहले कहा था कि मैं इसबगोल के बारे में थोड़ी नॉलेज कराऊंगा, तो इसबगोल का मामला ये है कि हम इसबगोल और सोनामुखी इन दो के अंदर पूरे वर्ल्ड में फर्स्ट है भारत। ध्यान से समझो, सोनामुखी और इसबगोल के अंदर इंडिया पूरे संसार में नंबर एक पर है। फिर नंबर आता है इसबगोल का। इसबगोल की बात करें तो इसबगोल में राजस्थान फर्स्ट है इंडिया में, ठीक है। इसबगोल के अंदर राजस्थान पूरे इंडिया के अंदर फर्स्ट रैंक के ऊपर है और वर्ल्ड का जितना भी इसबगोल पैदा होता है उसका 40% अकेले राजस्थान के अंदर होता है। ये बहुत बड़ी इंपॉर्टेंट बात है, गर्व की बात है, ठीक है। अकेले राजस्थान के अंदर विश्व का इसबगोल जो है 40% राजस्थान में होता है, इसबगोल राजस्थान नंबर वन पे है, ठीक। और इसबगोल की आपने अगर देखी हो तो छोटे छोटे दाने होते हैं इसबगोल के, जो पेट दर्द होता है, अपच की समस्या होती है, उसको उनके लिए भी कहते हैं गर्म पानी के साथ में दिया जाता है। इसकी जो भूसी होती है, चारा बोलते हैं उसको, वो इसके बीजों से ही बनती है।
इसकी भूसी बीजों से प्राप्त होती है, ठीक है ना। जैसे वो ऐसी आपने देखा होगा, ऐसा पौधा होता है, इसके ऊपर छोटी छोटी ऐसे फलियां लगी होती है, उस मैं पौधे की बता रहा हूँ, और इसके अंदर बीज होते हैं। तो जैसे ये यहाँ से काट लेते हैं किसान और फिर इसको जो भी मशीन होती है उसमें डालते हैं तो चारा हट जाता है लेकिन और बीज अलग हो जाते हैं, तो इसकी बीजों से इसकी भूसी बनती है, चारा बनता है, ठीक है, ओके। और राजस्थान की अगर बेसिकली बात करें तो ज़्यादातर नागौर, बाड़मेर, जैसलमेर, जोधपुर में जो है इसबगोल काफ़ी मात्रा में की जाती है, ठीक है। ये था मामला इसबगोल का। फिर आगे एक छोटा सा Fact और डाल देना, कृषि से रिलेटेड ही है। कृषि वर्ष जो है वो एक जून से तीस जून तो है, उसको कृषि वर्ष के नाम से जाना जाता है, ठीक है। छोटा सा Fact है वो, कोई बात नहीं। अब अपन आगे चलते हैं थोड़ा सा। ये Fact है सीधे सीधे कि सुगंधित व औषधीय पौधों में राजस्थान फर्स्ट है। सुगंधित व औषधीय पौधों में राजस्थान नंबर वन पे है। और मसालों के क्षेत्र में, मसालों के मामले में राजस्थान फर्स्ट है, मसालों में भी राजस्थान फर्स्ट, और अजवाइन और मेथी के अंदर भी राजस्थान फर्स्ट, ठीक है। इतने मामलों में तो अपन फर्स्ट है, ये ध्यान रखना, ठीक है। और उत्पाद, अच्छा सुनो, मसालों के क्षेत्र में राजस्थान फर्स्ट है, लेकिन मसालों के प्रोडक्शन की अगर बात करें, उत्पादन की अगर बात करें तो एमपी नंबर फर्स्ट पे आता है, एमपी के बाद में राजस्थान सेकंड पे आता है, ठीक है। ये तो है एरिया वाइज क्षेत्र, मसालों के क्षेत्र मतलब एरिया में जितनी खेती की जाती है, तो खेती के मामले में अपन ज़्यादा खेती करते हैं, लेकिन उत्पादन में एमपी थोड़ी बाजी मार जाता है, तो हम दो नंबर पर आ जाते हैं। और शहद, हनी, शहद का मतलब हनी, हनी के प्रोडक्शन में हम नंबर पाँच के ऊपर है। एक लिलोन घास होता है जो बॉर्डर के ऊपर, पाकिस्तान भारत की बॉर्डर पर है, सेवण घास भी कहते हैं, बहुत ही बहुत ही मतलब कि पशुओं के लिए बहुत ज़्यादा पौष्टिक घास है ये, और कहते हैं कि इससे दूध बहुत ज़्यादा होता है पशुओं के, तो लिलोन या सेवण घास जैसलमेर के अंदर बहुत ज़्यादा फेमस है। एक धमासा या धमासड़ा होता है, धमासड़ा भी कहते हैं, धमासा भी कहते हैं, ये खरपतवार एक तरीके से घास होता है, लेकिन ये मैक्सिमम जयपुर में होता है। धमासा जो है वो मैक्सिमम जयपुर में होता है। और गांव के अंदर जो मिट्टी होती है उसको जैसे मिट्टी भाई, जैसे अपने यहाँ पर जो अपन फर्श होता है अपन उसको तो झाड़ू या बुआरी होती है उसे बुआर लेते हैं पहले, उसके बाद झाड़ू पोछा हो जाता है। लेकिन ये जो धमासा है इसके भी कहते हैं कि वो बड़े बड़े बुआरे बनते हैं टाइट टाइट से, उससे उस मिट्टी को जो है, जो बहुत सॉफ्ट मिट्टी होती है, बालू मिट्टी होती है, उसके लिए काम आते हैं। काफ़ी खरपतवार इसका भी यूज़ है। और कुछ दो तरह के गुलाब होते हैं, एक तो चौड़ी गुलाब और एक सर्वश्रेष्ठ गुलाब। चौड़ी गुलाब तो खमनोर राजसमंद की फेमस है, और सर्वश्रेष्ठ बेस्ट गुलाब और नाथ नाथ द्वारा भी राजसमंद में पड़ता है, वहाँ की सर्वश्रेष्ठ गुलाब, एग्जैक्ट लोकेशन देखें तो नाथ द्वारा की सर्वश्रेष्ठ होती है गुलाब, और वैसे चौड़ी गुलाब खमनोर राजसमंद की है। आपने सुना होगा कि आज तो हमने वैसा बेजड़ की रोटी खाई, तो बेजड़ का मतलब या गोचनी का मतलब होता है गेहूं, जोड़, चना, इन तीनों के आटे को पीस के, मतलब आटा बना के फिर उसकी रोटी बनाई जाती है, उसको बेजड़ बोला जाता है। तो तीन तरह का मिश्रण है, गेहूं, जोड़, चना, उसे बोला जाता है बेजड़, ठीक है ना। बेजड़ रोटी थोड़ी मोटी होती है, घी डाल के मस्त तरीके से उसको खाते हैं तो स्वादिष्ट होती है। एक होती है कांगणी।
ये दक्षिण राजस्थान के जो गरीब आदिवासी होते हैं उनकी फसल है, और वो सूखा जब पड़ जाता है, अकाल पड़ जाता है, तो पशुओं के लिए इसको बचा के रखते हैं, मतलब इस चारे को, और वो पशुओं के लिए चारा है तो इसे काम में लेते हैं इस घास को, मतलब घास को, गीले घास को काट लेंगे, उसको सुखा लेंगे, और जब सूखा या अकाल पड़ जाता है उस टाइम पर ही अपने उनको काम में लेते हैं, ठीक है, ओके। बाकी थोड़ी राजस्थान फर्स्ट की थोड़ी बातें और भी लिख लो, वैसे तो अपने यहाँ पर लिख लिया राजस्थान किन किन में फर्स्ट है, ये बातें लिख ली अपन दो तीन, और फिक्स, फिक्स देख लो कि राजस्थान बाजरे में फर्स्ट है, राजस्थान सरसों में फर्स्ट है, राजस्थान पोषक अनाज जो भी होते हैं लाइक अपने दालें वगैरह काफ़ी सारी उनमें, और कुल तिलहन में फसल है, कुल तिलहन जो फसल, कुल तिलहन होता है ना, कुल तिलहन जिसकी जिससे हमें तेल प्राप्त होता है, चाहे सरसों, राई है ना, मूंगफली, इन सब के कुल तिलहन को अगर दो जोड़ें तो उसमें भी राजस्थान फर्स्ट है। और सेकंड में हमें कुल दलहन के अंदर टोटल दालें अगर इकट्ठी करें, सभी दालों को, सभी दालों को मिला के मूंग, उड़द, मोठ, इन सबको, तब हम कुल दलहन के अंदर, ध्यान रखना कुल वर्ड को मत भूल जाना, कुल दलहन के अंदर अपन सेकंड है और मूंगफली के अंदर भी अपन सेकंड है, ठीक है। और अब इंपॉर्टेंट नेक्स्ट टॉपिक आपको लगाना है वो है रिवॉल्यूशंस का। कुछ क्रांतियां हुई थी हमारे यहाँ पर, और वो क्रांतियां Agriculture को लेके ही उनका नाम पड़ा है, जैसे कि हरित क्रांति। हरित क्रांति का मतलब आप समझ गए होंगे, हरियाली मतलब कि फसल ज़्यादा ज़्यादा पैदा हो, ये अपने अपने ज्योग्राफी में पढ़ रखा है। तो इसके जनक या फाउंडर या संस्थापक, मतलब जो इसको करने वाले थे, चलाने वाले थे, वो थे नोरियन बारलोंग। ये तो विश्व में नोरियन बारलोंग, ये तो विश्व में इन्होंने इस हरित क्रांति की शुरुआत की थी, लेकिन भारत के अंदर की थी तो भारत में की थी स्वामीनाथन ने, ठीक है, एम एस स्वामीनाथन। तभी कहते हैं ना किसान कहते हैं कि स्वामीनाथन की रिपोर्ट लागू करो, स्वामीनाथन रिपोर्ट लागू करो। पंजाब और हरियाणा किसानों ने भी यही मुद्दा रखा था, सरकार को झुकना पड़ा। तो वही है कि स्वामीनाथन रिपोर्ट में क्या होता है कि फिक्स रेट हो जाती है, इतने रेट में फसल आपको लेनी पड़ेगी, चाहे फसल थोड़ी बहुत ख़राब भी क्यों ना हो, लेनी पड़ेगी, ठीक है, ऐसा। तो एम एस स्वामीनाथन भारत के अंदर हरित क्रांति के जनक है, और भारत में उन्नीस सौ छियासठ सड़सठ से ही पंजाब और हरियाणा से शुरुआत हुई थी इस हरित क्रांति की, और बेसिकली गेहूं व चावल में सर्वाधिक वृद्धि इस क्रांति की वजह से हमारे हुई है। थोड़ा शॉर्ट एंड स्वीट नोट्स बना लेना, हरित क्रांति कंप्लीट। अब है पीली क्रांति। कौन सी क्रांति? पीली क्रांति। पीली क्रांति की मैं अगर बात करूं तो पीली क्रांति का आपके हो जाएगा, पीली क्रांति में जिसके जो जनक है, जनक वेरी इंपॉर्टेंट है, और साइड में लिखा है कि इसकी वजह से फायदा किसको हुआ, तो पीली क्रांति के जनक है सैम पित्रोदा, सैम पित्रोदा जनक है। और तिलहन की फसल के अंदर जो कि, क्योंकि तेल जो होता है येलो कलर का होता है, इसलिए नाम पड़ गया पीली क्रांति। तो तिलहन की जो फसल है उसके अंदर इस पीली क्रांति की वजह से फायदा हुआ। श्वेत क्रांति दूध होता है, सीधी सी बात है, दूध है, उन्नीस सौ सत्तर के दशक से चालू हो गई, चालू हो गई थी ये, वर्गीज कुरियन इसके जनक है। नीली क्रांति मछली उत्पादन, आप ब्लू, ठीक है, बिल्कुल सही है, तो इसके अरुण कृष्णन इसके जनक है। रजत क्रांति श्रीमती इंदिरा गांधी है, और अंडा व कपास बेसिकली ठीक है, उसमें इसमें वृद्धि हुई है। लाल क्रांति विशाल तिवारी है इसके जनक, और मांस व टमाटर में जो है वृद्धि होती है उसे बोलते लाल क्रांति। रेड कलर होता है दोनों का ही। और प्रोटीन सबसे ज़्यादा किसमें होता है? दलहन में होता है। अब यहाँ से कोई राइटर नहीं होंगे, ये तो हमें हमारे इंडिया लेवल के ऊपर ही बातें करी गई है। ये छः के लिए तो आपको जनकों के नाम भी याद रखना है, बाकी सीधी सीधी क्वेश्चन आएगा। प्रोटीन क्रांति का संबंध किससे है? दलहन से है। भूरी क्रांति का संबंध किससे है? खाद्य प्रसंस्करण उद्योग को बढ़ावा देने का मेन चीज भूरी क्रांति संबंध है। सुनहरी क्रांति का पुष्प उत्पादन करना है साहब ज़्यादा ज़्यादा, उसे स्वर्णिम क्रांति बोलते हैं। सुनहरी क्रांति या स्व स्व सुवर्णिम सुवर्णिम क्रांति बोलते हैं। गोल का मतलब आलू होता है, गोल तो गोल क्रांति बेसिकली आलू पर, क्योंकि आलू एक वो चीज़ है जो पूरे बारह महीने खाया जा सकता है। बादामी क्रांति मसाले पैदा करो, कृष्ण क्रांति पेट्रोलियम पदार्थों को पैदा करो, और गुलाबी क्रांति में क्या हो जाएगा? प्याज और झींगा। और झींगा के जनक जरूर बताए गए हैं, वह दुर्गेश पटेल। झींगा जो है उसके दुर्गेश पटेल जो है इसके जनक है। ये वेरी इंपॉर्टेंट आपको याद रखना था। आ, कम से कम कितनी क्रांतियां होगी? तेरह, तेरह की तरह क्रांति आपको याद करनी है। फिर है कुछ नाम जो हालांकि आप पहले से जानते हो खूब सारे तो, और सिलेक्टेड है। एपीकल्चर मधुमक्खी पालन है, सरी सेरिकल्चर रेशम कीट है, हॉर्टिकल्चर बागवानी है, फ्रूटिकल्चर फलों की खेती है, विटिकल्चर अंगूर की खेती है, पीसीकल्चर मत्स्य की खेती है, मछली में मछलियाँ, और वर्मी कल्चर केंचुआ है, किसानों का दोस्त है, और फ्लोरिकल्चर पुष्पों की खेती है, ओलरीकल्चर सब्जियों की है, और मो, मोरिकल्चर आपके मलबरी है। तो ये हालांकि इसमें जो सिलेक्टेड में और भी मोस्ट अगर लगाना चाहूँ आपको, तो आपको जो देखना है वो एक देखना है, दो ये देखना है, हॉर्टिकल्चर देख लो, फ्रूटी से तो आपको फ्रूट्स वैसे याद हो जाएगा, वो देख लो, विटिकल्चर देख लो और वर्मी देख लो, बस, बाकी ज़्यादा खास नहीं है। ये चार पाँच अगर देख लेते हो तो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। एक दो तीन चार पाँच छः देख लेना, ठीक है, छः विशेष तौर पे देख लेना, बाकी भले मत देखना, कोई मोस्ट नहीं है, मैंने वैसे ही पूरा लिख दिया। ये तो मोस्ट है, छोटा सा है ही है। अनाजों की रानी मक्का है, फलों की रानी लीची है, नाम से ही पता चला रानी लीची, लीची तो होता है लड़की है जैसे, है ना। और फलों का राजा आम है, और मसालों की रानी इलायची है, ठीक है। मसालों की रानी क्योंकि इलायची की जो खुशबू होती है ना वो सारे मसालों को दबा लेती है, इसलिए मसालों की रानी इलायची, फलों का राजा आम, फलों की रानी लीची और फलों अनाजों की रानी और मक्का, ठीक है। ये भी साइड में कहीं लिख लेना। कुछ किस्में हैं, किस्मों को मैंने कम कर दिया छांट के। बेसिकली गेहूं की किस्म आपको याद करनी है और आपको जौ की भी याद करनी है, और राई या सरसों की देख लेना, वैसे कोई खास नहीं, लेकिन मक्का, चावल और इनकी बेसिकली अपन को देखनी देखनी है। कपास की भी कभी कभी पूछ लेते हैं, चार पाँच की तो विशेष तौर, हालांकि ये तो पंद्रह पंद्रह की वैसे मैंने आठ कर दिया, आठ की और पाँच कर दिया आपके लिए, इतनी तो कर ही लेना, वरना आठ कर लो तो और भी ज़्यादा बढ़िया है। गेहूँ में सोना कल्याण है, सोनालिका है, कोहिनूर है, हालांकि फसलें और भी बहुत ज़्यादा थी किसमें, लेकिन वो नहीं याद करनी है, सिलेक्टेड है। सोना कल्याण, सोनालिका, कोहिनूर, लाल बहादुर, मंगला, शरबती और मैक्सिकन।
जो कि मैं बात करूँ, जो में ज्योति है, राजकिरण है, ठीक है। राई सरसों में पूसा कल्याणी है, वरुण दुर्गामणि है। मक्का में अपन देखें तो माही कंचन, माही धवल और मोती कंपोस्ट कंपोजिट, ठीक है। चावल में माही सुगंधरा है, देखो ये कंफ्यूज मत होना, यहाँ इसीलिए मैंने लगवाए हैं। मक्का में तो माही कंचन है और माही धवल है। चावल में माही सुगंधरा है, माही सुगंधरा चावल है, ठीक है, याद कर लेना। बासमती है, कावेरी है, परमल है, चंबल है। मूंगफली की एक ही फसल चंद्रा, वैसे कोई जरूरत नहीं है। कपास में बीकानेरी है, नरमा है, गंगानगर अंगेती है, अगेती, गंगानगर अगेती। अगेती का मतलब जानते हो ना, एक होती है अगेती मतलब जल्दी से, जल्दी, अगेती का मतलब जल्दी होता है, एक पछेती मतलब पीछे। आलू में एक फसल होती है कुफरी, ये कुछ देख लेना, सिलेक्टेड है, कोई ज़्यादा मुश्किल नहीं है। अगला है एक छोटा सा Fact है कि केंद्रीय कृषि फार्म खोला गया भाई सूरतगढ़ श्री गंगानगर के अंदर, केंद्रीय कृषि फार्म, ठीक है, सेंट्रल गवर्नमेंट है। ये एशिया का सबसे बड़ा कृषि फार्म है जो हमने रशिया की हेल्प से खोला है 1956 में, ठीक है ना, खोला था। ये भी साइड Fact लिख लेना, ये हमारा केंद्रीय कृषि फार्म है, तो राजस्थान का स्पेशल नहीं, सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा किया गया काम है और रशिया ने हेल्प करी थी 1956 के अंदर, तब से ये सूरतगढ़ श्री गंगानगर के अंदर। और अब लास्ट टॉपिक ये जो मैंने राजस्थान का मैप बनाया है, इसको देख के आप अंदाज़ा लगा सकते हो कि मामला क्या है। इसको तो आपको याद करना है, हालांकि लेवल की बात है, लेकिन यहाँ से राजस्थान पुलिस कांस्टेबल हो गया, वीडियो हो गया, पटवार हो गया और आपके राजस्थान एलडीसी, इनमें क्वेश्चन बहुत ज़्यादा आते हैं। तो यहाँ से इसको भी देख चलना, आपके BSTC के अंदर भी क्वेश्चन जो है डेफिनेटली आ सकता है। राजस्थान के क्षेत्र हैं जिनको कैटेगराइज किया गया कुल मिला के पाँच क्षेत्रों में, ठीक है, जैसे कि first A, first B, first C, और second A, second B, third A, third B, ठीक है। देखो मैंने यहाँ पर थर्ड ए थर्ड बी लिखा है, फोर्थ ए फोर्थ बी लिखा है, ये फिफ्थ है। कुल मिला के पाँच जो है, वैसे तो दस हो गए, वैसे नंबरिंग के हिसाब से पाँच है, वैसे टोटल दस हो गए हैं। One two three four five six seven eight nine ten, तो कितने हो गए टोटल दस। ये खंड हो गए, प्रखंड हो गए, वैसे दस हो गए, और वैसे नंबरिंग के हिसाब से एक से लेके पाँच तक चलेंगे, ठीक है। ये भी आपको ध्यान रखना है। थोड़ा सा देख लो कौन कौन से जिले इसके अंदर आते हैं। कृषि जलवायु जलवायु प्रदेश है या फिर दस प्रखंड है ये, कि किस जिलों में, किन जिलों में जो है कौन सी तो मृदा पाई जाती है, मिट्टी पाई जाती है। और जैसे अपन कहते हैं ना कि यहाँ तो पूरा शुष्क मैदानी प्रदेश है, वो कौन सी मतलब कैसी जलवायु वहाँ पर पाई जाती है। तो मेन यही है कि वह कौन कौन से ज़िले हैं जहाँ पर इस इस प्रकार की जलवायु क्लाइमेट होता है और इस प्रकार की सोइल या मिट्टी जो है वो होती है, और ये हो गया क्लाइमेट, ठीक है ना। इसमें अपन प्रदेश ले रहे हैं, उसमें क्या बताना चाह रहे हैं, क्लाइमेट, और ये अपने हो जाए डिस्ट्रिक्ट। इंग्लिश मीडियम वालों को मैंने लगभग फ़ायदा कर दिया है, आप आराम समझ लोगे कि आपके कमेंट आ रहे थे कि थोड़ी बहुत इंग्लिश डाल दो तो हमारे हेल्प हो जाएगी, तो मैंने लगभग डाल दिया, आप समझ लोगे ईजिली। तो देखो शुष्क पश्चिमी मैदानी क्षेत्र है वो बाड़मेर जोधपुर है, मतलब एक तरीके से ड्राई जोन है ये पूरे, ठीक है। पश्चिमी क्षेत्र ड्राई जोन सेंस की थोड़ी शुष्क होती है वहाँ पर, और शुष्क पश्चिमी मैदानी क्षेत्र है बाड़मेर जोधपुर। और मिट्टी होती है मरुस्थलीय और बालू मिट्टी, ठीक है, मरुस्थलीय और बालू मिट्टी, सीधे सीधे फैक्ट याद करने पड़ेंगे। और सेकंड सॉरी फर्स्ट बी में आता है उत्तर पश्चिमी सिंचित मैदानी क्षेत्र, थोड़े यहाँ पर सिंचाई होती है नहरों के द्वारा, आपको पता है गंगानगर और इसमें हनुमानगढ़ में बेसिकली कैनाल्स के द्वारा नहरों में यहाँ पर खेती होती है। और जलोढ़ मिट्टी यहाँ पर पाई जाती है। फर्स्ट सीमा अति शुष्क, देखो वो तो सिर्फ शुष्क या अति शुष्क या फिर आंशिक सिंचित, थोड़ी बहुत सिंचित यहाँ पर भी, क्योंकि नहरें जो है निकलती हैं यहाँ से भी, तो बीकानेर जैसलमेर चूरू में भी जो सिंचित है लेकिन आंशिक है वो भी आपके, और मिट्टी जो पाई जाती है मरुस्थलीय मृदा है। और सेकंड एक के अंदर अंतःस्थलीय जिले हैं, ये तो अंतःस्थलीय, अब मैंने आपको वैसे ही ज्योग्राफी पढ़ा दिया, डिस्ट्रिक्ट नागौर, सीकर, चूरू, झुंझुनू, यहाँ पर पूरी रेतीली जो है मृदा है। फिर आपके आता है सेकंड बी में लूणी का मैदान, लूणी नदी का जो मैदानी क्षेत्र है जहाँ की लूणी नदी बहती है, जब नदियाँ पढ़ाऊंगा तो और समझ में आ जाएगा। जालोर, पाली, सिरोही, जोधपुर, यहाँ पर लाल मरुस्थलीय मृदा है जिसको अपन सिरोजम भी कहते हैं, सिरोजम, ठीक है, ओके। और थर्ड एक के अंदर अर्ध शुष्क पूर्वी मैदान है ये, और ये आ जाते हैं जयपुर, अजमेर, दौसा, टोंक, और यहाँ पर भी सिरोजम है, ठीक है। मृदा कौन सी है? सिरोजम है। और थर्ड बी के बात करें तो वह बाढ़ प्रभावित क्षेत्र है जहाँ चलते ही बाढ़ आ जाती है, बाढ़ प्रभावित क्षेत्र है वह अलवर, धौलपुर, भरतपुर, सवाईमाधोपुर, करौली, और मिट्टी कौन सी है? जलोढ़। ध्यान रखना बाढ़ प्रभावित क्षेत्र अलग से भी पूछे जाते हैं, तो वो जिले हैं अलवर, धौलपुर, भरतपुर, सवाईमाधोपुर, करौली, और जलोढ़ मिट्टी बेसिकली यहाँ पर है। फोर्थ में आर्द्र या उपार्द्र दक्षिणी मैदान है ये, जो भीलवाड़ा, राजसमंद, जो अपने राजस्थान का दक्षिणी पार्ट है, भीलवाड़ा, राजसमंद, चित्तौड़गढ़, उदयपुर, सिरोही, और यहाँ पर जलोढ़ और पर्वतीय मृदा जो पाई जाती है। और फिर दक्षिणी मैदान हो जाएंगे थर्ड बी इसके अंदर फोर्थ बी में, और वह डूंगरपुर, बांसवाड़ा, बिल्कुल मतलब नीचे का दक्षिणी मैदान, प्रतापगढ़, चित्तौड़गढ़ और उदयपुर, यहाँ पर लाल मिट्टी है। और फिर पांचवा हो जाएगा लास्ट आर्द्र दक्षिणपुरी मैदान, कोटा, झालावाड़, बूंदी, बारां, सवाई माधोपुर, यहाँ पर आपके काली जलोढ़ है। तो ये कुछ आज की क्लास थी, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, हालांकि बहुत बड़ा टॉपिक है, बहुत ही बड़ा टॉपिक है, लेकिन इसको बहुत ज़्यादा तोड़ मरोड़ के कन्वर्ट करके काफ़ी ईजी बना दिया गया है, ठीक है। एक्चुअल में पूरा पढ़ा जाए तो पढ़ भी नहीं सकते, बहुत बड़ा टॉपिक है, लेकिन इतना आपको हंड्रेड परसेंट याद कर लेना है। ये जितने भी टॉपिक है, कुछ फैक्चुअल टॉपिक है जो अपन ने सीरीज चलाई है, वो अपन ने एक कंप्लीट कर ली सबसे पहले पशुधन, ठीक है, यानी कि लाइव स्टॉक। फिर अपने नंबर दो पे कंप्लीट किया था जो आपको पता है परिवहन ट्रांसपोर्टेशन, ठीक है, और आज अपने कंप्लीट कर लिया आपका Agriculture, राजस्थान की कृषि, ठीक है, और अभी आज ही शायद मैं भी पॉसिबल हुआ तो उद्योग भी आ जाएगा, ठीक है। तो ये सारे टॉपिक जो भी कन्वर्ट कंटिन्यू चल रहे हैं, ये भी आया ही नहीं, खैर आ जाएगा। ये तीन हो चुके हैं, विशेष तरीके से याद कर लेना। दो दो तीन तीन क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट आते हैं, हर कॉम्पिटेटिव एग्जाम में भी आते हैं, और ये वही कर पाते हैं जो वाकई, क्योंकि इन टॉपिक्स को हर कोई पढ़ाता नहीं है और आप लोग इनको स्किप कर जाते हो, लेकिन सीधे सीधे क्वेश्चन आते हैं, ज़्यादा मुश्किल भी नहीं, इंटरेस्टिंग भी है, है ना, क्योंकि और दूसरी बात नॉलेज बढ़ता है।
इन फ्यूचर लाइफ में आपके इंटरव्यू वगैरह में यहाँ से क्वेश्चन बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं कि आपको धरातल का कितना नॉलेज है, इसलिए आगे भी बहुत फ़ायदा रहेगा। अभी से कनेक्ट रहोगे तो आपके आने वाले टाइम पच्चीस छब्बीस में जो भी और आगे जाओगे जब, तो और अगर आपका किसी कोई बजट बजट वगैरह आया, कृषि बजट आया, तो आप इससे लिंक करा पाओगे कि इस बार कितना बढ़ोतरी हुई, कितनी घटत हुई, कितनी वृद्धि हुई, किसमें क्या कर रहे हैं, किसमें क्या नहीं कर रहे हैं, तो बहुत ज़्यादा बेनिफिट है। इसको याद करो। आज लाइव शाम को होगा, लेकिन क्लास आज जो मॉर्निंग नहीं हो पाई थी उसके लिए कोई अर्जेंट वर्क हो गया था, पूरी कसर निकाल देंगे कल संडे को, सारी कसर निकाल देंगे, चार पाँच क्लासें रख के। लेकिन ये आज का आज अभी का भी आपको नोट करना, याद करना, ठीक है, ओके।